हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Ajay Gupta और आप देख रहे हैं मेरा channel Ajay Gupta Edupoint. Student, हम फिजिक्स का पहला चैप्टर कर रहे हैं जिसका नाम है light reflection and refraction for class 10th। Student, मैंने रिफ्लेक्शन पार्ट पे 24 वीडियोस बना दिए हुए हैं और उसके बाद से ट्वेंटी फिफ्थ वीडियो से मैं रिफ्लेक्शन पार्ट पढ़ा रहा हूँ। तो आज जो है वो वीडियो नंबर 34 में डालने जा रहा हूँ। तो जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं या मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। और स्टूडेंट, पिछले 4 वीडियोस का जो है मैं लिंक आई बटन में डाल दूंगा और एंड स्क्रीन पे मैं इस चैप्टर की, लाइट चैप्टर की प्लेलिस्ट भी लगा दूंगा। तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हों प्रीवियस वीडियो देखने में तो वो प्लेलिस्ट को प्ले करके भी मेरे प्रीवियस सारे वीडियोस इस चैप्टर लाइट पे देख सकते हैं। तो चलो आज का वीडियो नंबर 34 स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट, पिछले वीडियो में वीडियो नंबर 33 में मैंने आपको रूल्स बताए थे images formed by convex lens. तो आज हम क्या करेंगे, उसकी इमेजेस को एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो लास्ट टाइम स्टूडेंट मैंने बताया था convex lens is also known as converging lens, और कन्वर्जिंग लेंस की क्या होती हैं, 6 रे डायग्राम्स होती हैं। तो हमारे पास convex lens की क्या है, 6 रे डायग्राम्स हैं। तो चलो उनको एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो हमारा आज का जो टॉपिक है स्टूडेंट वो है formation of different types of images by a convex lens. The type of image formed by a convex lens depends on the position of object in front of lens. Student, convex lens किस तरह की इमेज बनाएगा वो डिपेंड करता है कि हमने convex lens के आगे ऑब्जेक्ट को किस पोजीशन पे रखा हुआ है। We can place the object at different positions or distances from a convex lens to get different types of images. Student, हम क्या कर सकते हैं कि ऑब्जेक्ट को हम डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन या डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस पे रख सकते हैं convex lens से, जिससे क्या होगा कि हमें जो इमेजेस मिलेंगी वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की मिलेंगी। तो we have the following 6 cases. तो हमारे पास स्टूडेंट convex lens की रे डायग्राम के कितने केसेस हैं, 6 केसेस हैं। तो चलो एक एक करके हम उन सबको डिस्कस करते हैं। तो एंड में स्टूडेंट मैं क्या करूंगा, इन सब 6 के 6 केसेस की आपको समरी में दे दूंगा।
तो चलो बात करते हैं केस नंबर वन की। तो स्टूडेंट, इससे पहले कि मैं आपको केस नंबर वन समझाऊं तो पहले आपको ये मैं बताना ज़रूरी समझता हूँ स्टूडेंट कि आपको ये रे डायग्राम समझने के लिए मेरा प्रीवियस वीडियो नंबर 33 देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें मैंने क्या किया, रूल्स बताए हैं। जब तक आपको स्टूडेंट रूल्स का नहीं पता होगा या रूल्स की नॉलेज नहीं होगी, रूल्स की जानकारी नहीं होगी, तब तक आपको ये वीडियो समझ में नहीं आएगा। तो आपके लिए वो वीडियो नंबर 33 देखना पहले बहुत ज़रूरी है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। केस नंबर वन क्या है स्टूडेंट? पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है एट इन्फिनिटी। तो इन्फिनिटी के केस में क्या होता है स्टूडेंट, हम पैरेलल रेज लेते हैं, उस केस में हम ऑब्जेक्ट को एरो के साथ शो नहीं करते, और बाकी सभी केसेस में हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को अपवर्ड एरो के साथ शो करते हैं। तो पहले केस में हमारा पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है, इन्फिनिटी है। तो क्या हो रहा है, इन्फिनिटी से दो पैरेलल रेज आ रही हैं। फिगर पे देखो स्टूडेंट, दो पैरेलल रेज आ रही हैं, एक प्रिंसिपल एक्सिस के हमने ऊपर ली और एक नीचे ली है। तो जो भी लाइन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में आती है तो लेंस को टकराने के बाद क्या होती है, वो फोकस से पास होती है। तो इस तरह से स्टूडेंट जो ये दोनों की दोनों रेज हैं, ऊपर वाली और नीचे वाली, ये एफ टू पे मीट कर रही हैं, यानी कि हमारी जो पोजीशन ऑफ इमेज है वो इस केस में कहाँ पे है, एट एफ टू पे है। और ये जो इमेज है इसका जो साइज है वो हाईली डिमिनिश्ड है। हाईली डिमिनिश्ड का मतलब होता है student point size image, very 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 small image, बिल्कुल डॉट टाइप इमेज इसमें बनेगी। और स्टूडेंट इसमें जो नेचर रहेगा इमेज का वो रहेगा रियल एंड इन्वर्टेड। तो स्टूडेंट होता क्या है, मिरर के केस में क्या होता है स्टूडेंट, जो रियल इन्वर्टेड इमेज होती है वो फ्रंट में बनती है और वर्चुअल इरेक्ट इमेज बिहाइंड बनती है। और लेंस में स्टूडेंट बिल्कुल उल्टा होता है, बिहाइंड में यानी कि राइट साइड पे जो इमेज बनती है वो रियल इन्वर्टेड होती है, और जो फ्रंट में बनती है या लेफ्ट साइड बनती है वो होती है हमारी वर्चुअल और इरेक्ट। तो चलो स्टूडेंट बात करते हैं केस नंबर टू की। तो इसमें पोजीशन ऑफ जो ऑब्जेक्ट है वो है बियॉन्ड टू एफ वन। और क्या हो रहा है स्टूडेंट, ऑब्जेक्ट ये जो एरो आपको दिखाई दे रहा है टू एफ वन के इस तरफ लेफ्ट साइड पे, वो एरो जो है वो ऑब्जेक्ट है। एक ऑब्जेक्ट के टॉप से रे जा रही है पैरेलल, तो लेंस पे टकराने के बाद वो जा रही है फोकस से एफ टू से। दूसरी रे ऑफ लाइट ऑब्जेक्ट के टॉप से होते हुए ऑप्टिकल सेंटर ओ से होते हुए सीधी पास आउट हो जाती है, और जहाँ पे ये दोनों रेज कट रही हैं उस पॉइंट पे हमारी इमेज बन रही है। और ये जो इमेज बन रही है ये डाउनवर्ड बन रही है, यानी कि इसकी जो नेचर है वो रियल और इन्वर्टेड है। और पोजीशन ऑफ इमेज क्या बन रही है स्टूडेंट इस केस में, फिगर देखो आप, between F two and two F two. और जो इमेज का साइज है वो ऑब्जेक्ट के साइज में क्या है स्टूडेंट, छोटा है, उसे हम बोलते हैं डिमिनिश्ड इमेज। तो चलो स्टूडेंट बात करते हैं केस नंबर थ्री की। इसमें पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट है एट पॉइंट टू एफ वन, जिसे हम सेंटर ऑफ कर्वेचर भी कहते हैं। तो एक लाइन ऑब्जेक्ट के टॉप से पैरेलल जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के और लेंस को टकराने के बाद वो एफ टू से पास हो रही है। और दूसरी रे क्या होती है, ऑब्जेक्ट के टॉप से जा रही है और ऑप्टिकल सेंटर से जाते हुए सीधी निकल रही है, और जहाँ पे दोनों की दोनों रेज कट रही हैं वहीं पे हमारी इमेज बन रही है। तो आप देख सकते हो स्टूडेंट जो हमारी इमेज है वो टू एफ टू पे बन रही है। स्टूडेंट इसमें थोड़ी सी करेक्शन है, जो पोजीशन ऑफ इमेज में मैंने लिखा है ना, यहाँ पे एट टू एफ वन लिख दिए गलती से, ये एट टू एफ टू आएगा, तो आप इसको करेक्ट कर लेना प्लीज़। तो साइज़ की जहाँ तक बात है स्टूडेंट, आप देख रहे हो ऑब्जेक्ट की पोजीशन थी टू एफ वन और इमेज की पोजीशन है टू एफ टू। तो इस केस में जो साइज़ है इमेज का वो सेम है। आप देख भी सकते हो फिगर में कि हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट आपस में क्या आ रहे हैं, इक्वल आ रहे हैं, इसलिए इसका जो साइज़ है वो सेम साइज़ इमेज बनेगी। अब बात करते हैं स्टूडेंट नेचर की। तो आप देख रहे हो, देख रहे हो ये जो इमेज बन रही है राइट साइड पे, ये डाउनवर्ड है। तो डाउनवर्ड वाली जो इमेज होती है वो होती है रियल एंड इन्वर्टेड। तो बात करते हैं स्टूडेंट केस नंबर फोर की। केस नंबर फोर में पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट है between two F one and F one, और एक रे क्या हो रहा है, ऑब्जेक्ट के टॉप से पैरेलल आ रही है, तो लेंस पे टकराने के बाद वो एफ टू से पास हो रही है, और दूसरी रे ऑब्जेक्ट के टॉप से होते हुए ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए सीधी निकल रही है, और दोनों की दोनों रेज जहाँ पे जाके इंटरसेक्ट हो रही हैं वहाँ पे जाके इमेज हमारी बन रही है, और वो इमेज बन रही है हमारी बियॉन्ड टू एफ टू। और आप स्टूडेंट देख सकते हो जो इमेज का साइज़ है वो ऑब्जेक्ट साइज़ के कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा है, जिसे हम बोलते हैं एनलार्ज। तो इस केस में जो साइज़ ऑफ इमेज है वो क्या है, एनलार्ज है। और जहाँ तक स्टूडेंट नेचर की बात आप देख रहे हो कि जो इमेज बन रही है वो डाउनवर्ड बन रही है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रही है, तो ये जो इमेज है वो है रियल एंड इन्वर्टेड। तो चलो स्टूडेंट बात करते हैं केस नंबर फाइव की। तो इसमें पोजीशन ऑफ जो ऑब्जेक्ट है वो है एट पॉइंट एफ वन। तो एक ऑब्जेक्ट, एक रे जो है वो ऑब्जेक्ट के टॉप से प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, तो लेंस पे टकराने के बाद वो पास हो रही है एफ टू से, और दूसरी इमेज ऑब्जेक्ट के टॉप से होते हुए ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर से होते हुए सीधी निकल रही है। तो आप दे-, देख रहे हो कि दोनों की दोनों रेज क्या है कि पैरेलल आ रही हैं। पैरेलल आने का मतलब है स्टूडेंट कि ये जाके इन्फिनिटी पे मीट कर रही हैं, करेंगी। तो इसका मतलब हमारी पोजीशन ऑफ जो इमेज है इस केस में वो है एट इन्फिनिटी। और इन्फिनिटी पे क्या होगा स्टूडेंट, जो साइज ऑफ इमेज होगा वो काफ़ी बड़ा, हाईली एनलार्ज हो जाएगा और वो इमेज भी डाउनवर्ड बनेगी, इसलिए वो इमेज भी क्या होगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी। तो चलो स्टूडेंट बात करते हैं केस नंबर सिक्स की, जो हमारा लास्ट केस है और ये स्टूडेंट स्पेशल केस है। स्पेशल केस मैं इसलिए बोल रहा हूँ स्टूडेंट्स को क्योंकि जो पहले पाँच केसेस आपने पढ़े उसमें नेचर ऑफ इमेज जो था वो था रियल एंड इन्वर्टेड, और जबकि इस लास्ट केस में जो नेचर ऑफ इमेज है वो है वर्चुअल और इरेक्ट। इस बात का स्टूडेंट आपको खास ध्यान रखना है कि जो लास्ट सिक्स केस है, this case is most important. वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें नेचर ऑफ इमेज वर्चुअल और इरेक्ट आ रहा है, बाकी पाँच केसेस में इमेज रियल और इन्वर्टेड आ रही है। तो इस केस में पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है student, between F one and O. Object कहाँ पे रखा हुआ है, एफ वन और ओ के बीच में रखा हुआ है। तो ऑब्जेक्ट के टॉप से एक रे पैरेलल आ रही है, पैरेलल आने के बाद लेंस को टकराने के बाद वो एफ टू से जा रही है, और दूसरी रे ऑब्जेक्ट के टॉप से होते हुए ऑप्टिकल फ्रंट से होते हुए आगे पास हो रही है, लेकिन वो दोनों की दोनों रे क्या हो रही हैं स्टूडेंट, डाइवर्ज हो रही हैं, यानी कि जैसे आगे बढ़ती जा रही हैं उनका डिस्टेंस भी बढ़ता जा रहा है। इसका मतलब वो रे जो है लेंस के बिहाइंड पे मीट नहीं करेंगी। जब उन्हीं रे को हम बैकवर्ड प्रोड्यूस करेंगे डॉटेड में, तो वो जहाँ पे वो दोनों रेज कटेंगी वहीं पे हमारी इमेज बनेगी। तो इसलिए पोजीशन ऑफ इमेज क्या आ रही है student, same side side as object, जिस तरफ ऑब्जेक्ट है उसी तरफ हमारी इमेज बन रही है। और आप साइज भी देख सकते हो स्टूडेंट कि साइज जो है इमेज का वो ऑब्जेक्ट के साइज के कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा है, जिसे हम बोलते हैं एनलार्ज। और ये इमेज स्टूडेंट फ्रंट में बन रही है लेंस के, इसलिए इसका नेचर क्या है, वर्चुअल और इरेक्ट। तो अब स्टूडेंट मैं आपके लिए क्या कर रहा हूँ कि मैंने आपके लिए समरी बना दी है, ये सारी की सारी रे डायग्राम मैंने टैबलेट फॉर्म में बना दी है ताकि आपको याद करने में आसानी हो। अगर आपको ये टेबल पूरा समझ आ जाए तो आप इजीली रे डायग्राम को समझ सकते हो। इसमें स्टूडेंट मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बता देता हूँ, इस टेबल को लर्न करने का मैं इजी तरीका बता देता हूँ। देखो पहली पांच जो डायग्राम है उनमें नेचर सेम है, रियल एंड इन्वर्टेड। लास्ट वाले में है वर्चुअल और इरेक्ट, यानी कि नेचर वाला पॉइंट जो है टेबल कॉलम जो है वो आपको क्लियर हो गया। उसके बाद स्टूडेंट बात करते हैं पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट और पोजीशन ऑफ इमेज की। स्टूडेंट लास्ट केस को आप छोड़ दो सिक्स वाले को, अब फिफ्थ वन टू फाइव देखो, पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट और पोजीशन ऑफ इमेज को ध्यान से देखो तो आपको दिखेगा जो पोजीशन ऑफ इमेज है और पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट है ये एक दूसरे के रिवर्स ऑर्डर में चल रहे हैं। जैसे कि देखो पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट में पहली पोजीशन क्या है एट इन्फिनिटी, और पोजीशन ऑफ इमेज में देखो लास्ट फिफ्थ पॉइंट पे क्या है एट इन्फिनिटी, सेम हो गया।
उसका बियॉन्ड टू एफ वन है, इसका ऊपर चलो इमेज में position four point beyond two F two, सिर्फ वन की जगह टू लगाते जाना, बाकी सेम आता जाएगा। और पॉइंट थ्री में एट टू एफ वन है और उधर भी एट टू एफ टू है। इसका पोजीशन ऑब्जेक्ट का फोर्थ पॉइंट है between two F one and F one, और उसका second point between F two and two F two, यानी कि वन वन की जगह पे टू टू आता जाएगा। और फिफ्थ पॉइंट है एट एफ वन और पोजीशन ऑफ इमेज में पहला पॉइंट है एट एफ टू। तो इस तरह से जो पहले पाँच पॉइंट है उसमें पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट और पोजीशन ऑफ इमेज सेम है, सिर्फ वन की जगह पे टू लगाना है और वो रिवर्स ऑर्डर में है। और जहाँ तक स्टूडेंट बात है साइज़ की, साइज़ इन्फिनिटी के केस में हाईली डिमिनिश यानी कि काफ़ी छोटी, फिर डिमिनिश छोटी, फिर बराबर साइज़ की, फिर बड़ी, फिर बहुत बड़ी और फिर बड़ी। तो स्टूडेंट आज के वीडियो में इतना ही। Thank you student for watching this video. तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर थर्टी फाइव में। तो जिसको भी ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर देना। और साथ ही साथ जो इंटरेस्टेड हो प्ले लिस्ट देखने में, प्रीवियस वीडियो देखने में, तो वो मेरी प्ले लिस्ट भी देख सकते हो, जो कि मैं वीडियो के एंड में लगा दूंगा।
ओके।